राधे राधे, कुंज बिहारी श्री हरदास, आज हम सभी पुरुषोत्तम मास महात्म्य की संपूर्ण कथा के अंतर्गत अठारहवें अध्याय की कथा का श्रवण करेंगे। आप सब अपना ध्यान बांके बिहारी जी महाराज के श्री चरणों में केंद्रित करें और कथा का आनंद लें। नमः कुंज बिहारिणै, नमः कुंज बिहारिणे, स्वामी श्री हरिदासाय गुरुणाम गुरुवे नमः। राधा मेरी स्वामिनी, मैं राधे जू को दास, जन्म जन्म मोहे दीजियो श्री वृंदावन को वास। प्रत्येक जन्म में श्री वृंदावन धाम का वास मिले, इसी मनोकामना को साथ लेकर हम सब अठारहवें अध्याय की कथा का श्रवण करते हैं। नारद जी बोले, हे तपोनिधे, फिर दृढ़धन्वा राजा से वाल्मीकि जी ने क्या कहा, वह मुझे सुनाइए। नारद जी के ऐसे वचन सुन नारायण बोले, राजा दृढ़धन्वा अपने पूर्व जन्म का वृतांत सुनकर आश्चर्य से मुनि श्रेष्ठ वाल्मीकि जी से फिर पूछने लगा, हे ब्राह्मण, आपके सुंदर वचनामृत का बार बार पान कर मैं तृप्त नहीं हो रहा हूँ, अतः और इसके बाद का हाल सुनाइए। वाल्मीकि जी बोले, हे पृथ्वी पते, उस ब्राह्मण के ऐसे विलाप से दसों दिशाएँ गुंजायमान हो गईं और असमय होने वाले मेघ गिर आए। उसके साथ ही पर्वतों को कपाने वाली तथा शरीर को स्पर्श करने वाली तीक्ष्ण वायु चली और अत्यंत कड़कड़ाती आवाज से बिजली चमकी। वह मेघ शब्द सब दिशाओं में फैल गया। इस प्रकार एक महीने तक पानी बरसता रहा, सब पृथ्वी जलमय हो गई। किंतु पुत्र शोक की अग्नि से तपित उस ब्राह्मण को कुछ भी पता नहीं चला। उसने अन्न जल सब छोड़कर हाय पुत्र हाय पुत्र कहते हुए विलाप किया। वहीं एक मास श्री कृष्ण भगवान का प्रिय पुरुषोत्तम मास था, अतः अनजाने में ही पुरुषोत्तम मास का सेवन हो गया। इससे अत्यंत प्रसन्न हो नवीन मेघ के समान श्याम वर्ण वाले वनमालाधारी श्री कृष्ण भगवान प्रकट हो गए। उनके प्रकट होते ही बादल छट गए। तब ब्राह्मण ने भगवान पुरुषोत्तम का दर्शन किया। शीघ्र ही पुत्र को पृथ्वी पर रखकर स्त्री सहित श्री कृष्ण भगवान को दंडवत प्रणाम किया। फिर हाथ जोड़ श्री कृष्ण भगवान के आगे खड़े हो गए। पुरुषोत्तम मास के सेवन से भगवान अत्यंत प्रसन्न होकर अमृतमयी मधुरवाणी बोले, हे सुदेव शर्मा, तुम धन्य हो, बड़े सौभाग्यशाली हो। तुम्हारा वर्णन त्रिलोकी में कौन कर सकता है? हे वत्स, सुनो, तुम्हारा भविष्य मैं कहता हूँ। हे ब्राह्मण, तुम्हारे पुत्र की आयु बारह हजार वर्ष की होगी।
यह तुमको निसंदेह सुख देने वाला होगा। मैं प्रसन्न होकर तुमको यह पुत्र देता हूँ। मेरे प्रसाद से तुम्हारे पुत्र सुख को देखकर देवता, गंधर्व और मनुष्य सब पुत्र सुख की कामना करने वाले होंगे। इस संबंध में मैं तुमसे एक प्राचीन इतिहास कहता हूँ, जो मार्कंडेय मुनि ने राजा रघु को सुनाया था। पहले कोई महामना धनु नाम के मुनीश्वर थे, जो पुत्र रूपी मानसिक चिंता से संतप्त होकर महादुखी थे। तब उन्होंने अमर पुत्र होने की इच्छा से महाघोर तप किया। एक हज़ार वर्ष बीतने पर देवता प्रकट होकर मुनि से बोले, हे मुनिराज, हम तुम्हारे इस कठिन तप से बहुत प्रसन्न हैं। तुम्हारा कल्याण हो, जो तुम्हारे मन में इच्छा है वह वर मांग लो। श्री नारायण बोले, इस प्रकार देवताओं के वचन सुनकर मुनि तृप्त हो गए। मुनीश्वर ने बुद्धिशाली और अमर पुत्र मांगा। तब सब देवताओं ने मुनि से कहा, हे मुनीश्वर, ऐसा तो पृथ्वी पर आज तक कोई नहीं हुआ। मुनि बोले अच्छा कोई निमित्त आयु वाला पुत्र हो, ऐसा वर दो। देवता बोले, निमित्त क्या है, यह स्पष्ट करें। तब मुनि बोले, यह महापर्वत जब तक रहे तब तक की आयु वाला पुत्र दीजिए। तथास्तु ऐसा कहकर इंद्र सहित सब देवता स्वर्ग चले गए। धनु मुनि के थोड़े ही समय में वैसा ही पुत्र हुआ। वह पुत्र चंद्रमा के समान दिन प्रतिदिन बढ़ने लगा। सोलह वर्ष की आयु होने पर मुनीश्वर ने उससे कहा, हे वत्स, कभी भी मुनियों का अनादर ना करना। ऐसा उपदेश पाकर भी उसने मुनियों का अपमान किया। इस प्रकार निमित्त आयु के बल पर उत्पन्न होकर ब्राह्मणों को सताने लगा। एक समय अत्यंत क्रोधी महेश नाम के मुनि श्रेष्ठ शालिग्राम जी का पूजन कर रहे थे। तब उसने शीघ्र ही शालिग्राम जी को उठाकर चंचलता से हँसते हुए जल से भरे हुए कुएँ में डाल दिया। तब दूसरे प्रलय काल के रुद्र की भांति क्रोध कर महेश मुनि ने उस पुत्र को श्राप दिया कि तू अभी मर जा। जब वह मरा नहीं, तब अपने मन में ध्यान किया कि क्या कारण है जो यह मरा नहीं है। अरे देवताओं ने धनुपुत्र को निमित्त आयु का बनाया है। अतएव महेश मुनि ने लंबी श्वास छोड़ी। उस श्वास से करोड़ों भैंसे उत्पन्न हुए और उन्होंने अपने सींगों से पर्वत के खंड खंड कर दिए। तब मुनि का वह पुत्र मर गया। धनु शर्मा ब्राह्मण ने अनेक प्रकार विलाप करते हुए मृत पुत्र को उठाया और पुत्र दुख से अत्यंत पीड़ित हो चिता बनाकर अग्नि में प्रवेश किया। इस प्रकार हट से पुत्र प्राप्त करने वाले मनुष्य किसी प्रकार सुख नहीं पाते। हे तपोधन, गरुड़ जी ने तुमको जो यह पुत्र दिया है, इससे आज तुम लोक में प्रशंसीय पुत्रवान होंगे।
हे अनग, पुरुषोत्तम मास के महात्म से प्रसन्न होकर मैंने तुम्हारा यह पुत्र चिरंजीवी किया है, अतः यह तुमको सुख देने वाला होगा। तुम सदा पुत्र सहित अतुल गृहस्थ आश्रम के सुखों को भोग कर अंत में ब्रह्मा के लोक को जाओगे और वहाँ देवताओं के वर्ष गणनानुसार हज़ार वर्ष पर्यंत सुख भोग कर फिर पृथ्वी पर आकर तुम चक्रवर्ती राजा होंगे और चतुरंगनी सेना तथा वाहनों से युक्त हो धन धनवा नाम से विख्यात होंगे और दस हज़ार वर्ष तक संपूर्ण पृथ्वी का राज्य भोगोगे। इंद्र के पद से अधिक अखंड बल व ऐश्वर्य होगा और यह तुम्हारी अर्धांगिनी गौतमी पटरानी होगी। इसका गुण सुंदरी नाम होगा। यह पति सेवा में नित्य तत्पर रहेगी। तुम्हारे चार राजनीतिज्ञ पुत्र होंगे और एक सुशीला नाम की अति सुंदर महाभाग्यवान कन्या होगी। जब तुम देवता और असुरों को भी दुर्लभ भोगों को भोगने के बाद इस पृथ्वी पर मैंने सब कुछ कर लिया, अब कुछ करना शेष नहीं रहा। ऐसे अज्ञान से मोहित होकर और अत्यंत दुस्तर संसार के विषयों में फंसकर संसार से उद्धार करने वाले मुझ विष्णु को भूल जाओगे, तब हे विप्र, यह तुम्हारा पुत्र उस समय वन में तोता बनकर वट के वृक्ष के ऊपर बैठकर बार बार वैराग्य उत्पन्न कराने वाला श्लोक पढ़ता हुआ तुमको ज्ञान उत्पन्न कराएगा। तब तुम तोते का वाक्य सुनकर दुखी मनो अपने महल में चले जाओगे और चिंता के समुद्र में डूबते हुए अन्न, जल आदि सब छोड़ दोगे। वाल्मीकि मुनि आकर तुमको बोध कराएँगे, जिससे तुम्हारा संशय दूर हो जाएगा और अपने इस शरीर को त्याग कर हरि के परम पद को स्त्री सहित प्राप्त करोगे। महाविष्णु के ऐसा कहते ही वह ब्राह्मण का पुत्र उठ बैठा। दोनों स्त्री पुरुष पुत्र को देखकर महा आनंदित हुए और सब देवता भी आनंदित हो फूल बरसाने लगे। उधर सुखदेव ने उन माता पिता और श्री हरि को नमस्कार किया और पुत्र सहित ब्राह्मण को देखकर गरुण जी भी बहुत प्रसन्न हुए। तब ब्राह्मण आश्चर्ययुक्त हो श्री हरि को नमस्कार कर अपने हृदय जनित संदेह को दूर करने के लिए हाथ जोड़कर भव भय भंजन से आनंद सहित गदगद होकर बोला, हे हरि, मैंने चार हज़ार वर्ष तक निरंतर महाकठिन तप किया। वहाँ प्रकट होकर आपने मुझसे कठोर वचन कहे कि हे वत्स, तेरे भाग्य में पुत्र नहीं है तो अब उन वचनों के उल्लंघन करने और मेरे मरे हुए पुत्र को जीवित करने का कारण कहिए। आज हमने अठारहवें अध्याय की बहुत सुंदर कथा का श्रवण किया, जिसमें भगवान उसके पुत्र को पुरुषोत्तम मास के फल स्वरूप पुनः जीवित कर देते हैं। और अब ब्राह्मण आगे की कथा में पूछते हैं कि आपने ही पहले ऐसे कठोर वचन कहे, फिर क्या कारण हुआ? तो उसकी कथा हम आगे सुनेंगे। Shri Bankey Bihari Ji महाराज की असीम कृपा हम सभी पर सदैव बरसती रहे। जय जय श्री राधे।